मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले के आदिवासी आज भी अपनी दुर्दशा पर आंसू बहा रहे हैं। सरकार आदिवासियों के लिए प्रयास कर रही है, लेकिन इस तस्वीर में कुछ और ही नजर आ रहा है। न स्कूल जाने की सुविधा है, न पीने के पानी की। खुद सुनिए क्या है यहाँ के हाल।
तो गांव में हेडपम्प नहीं है क्या?
नहीं है।
हम्म?
नहीं है।
अच्छा, और क्या क्या नहीं है गांव में? क्या सुविधा नहीं है?
रोड नहीं है, लाइट नहीं है।
हम्म। क्या?
आया।
हम्म। तो बिल भरते तुम?
भरते।
क्यों भरते?
भरावे, भरो भरो આવી જાય।
अच्छा, क्यों भरते हैं बिजली का बिल?
सर ये भरते चूँकि ये भरो तो नहीं तो तुम्हारे नाम से ये कर्जा कभी भी तुमको चुकवाना पड़ता है।
हम्म। अच्छा।
बोलते तो हम भरते, अब एक हिट्टे हो जाएगा बीस तीस हजार रुपये कहाँ से भर देंगे मजदूरी करके। अब
वोट मांगते नेता तो आए, योजनाएं भी हैं, लेकिन लाभ से ये ग्रामीण कोसों दूर हैं। पीएम आवास योजना का हाल भी जान लीजिए।
जो હું કરે કઈ રોડ નહીં મળે, કઈ વીજળી નહીં મળે, કઈ બી નહીં મળે। માર કઈ જો સામાન તોકીને લીધા બસ કાઠા કુઠી સડી સડીને લીધા, મારે ખૂબ તકલીફ પડી રહી। તે મારે સુવિધા સની કઈ સહી નહીં સહી, કઈ રોડ નહીં મળે, વીજળી નહીં મળે, કઈ નહીં મળે, હડપપ કઈ નહીં મળે। કેમ કે મારે તકલીફ સુવિધા સહી, રોડ સહી, માર વીજળી સહી, કઈ હું કરે હડપપ છે, પાણી પીવા હું કરે નદીમાં દોડી દોડીને સુમા है।
प्रधानमंत्री आवास है कि नहीं है?
है सर, उस मिले सर।
मिले? तब भी यह तो कहीं पक्के मकान नजर ही नहीं आ रहा है।
तो सर कहाँ से बनेगा एक लाख पैंतीस हजार में?
हम्म।
रेत भी तो महंगी है और सरिया भी सात हजार आठ हजार में सरिया आते सर, तो कहाँ से पूरा नहीं पहुँच पाता सर, रास्ता ही नहीं तो कहाँ से कर सकते।
अच्छा, सामान सामान यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाता।
अभी तो जहाँ पानी गिर जाता हम मकान भी बंद कर देते सर।
सरपंच कितने साल से यहाँ पे?
सरपंच यहाँ सर वो कोरोना में आठ साल करा और अभी ये जीत गया।
अच्छा।
झाबुआ जिले की थांदला तहसील के मादलदा गांव का सिगोड़ फालिया पहाड़ी इलाके में बसे इस गांव के लोग विकास की मुख्यधारा से कोसों दूर हैं। यहाँ की जनसंख्या तकरीबन 150 परिवारों 500 लोग निवास करते हैं। गांव के लोग वर्षों से मूलभूत सुविधाओं से जूझ रहे हैं।
सरकार लाख दावे करे विकास के, लेकिन हम आपको बताएंगे एक ऐसी जगह है जो विकास के दावों को आज भी खोखला साबित करती है। थांदला की पंचायत से मादलदा ग्राम पंचायत आती है और मादलदा ग्राम पंचायत से एक सिंगाड़ फलिया आता है। वहाँ पे आज भी लोग नरकी जीवन जीव-, जीने को मजबूर है। हम ऐसे ही सिंगाड़ फलिया में आज पहुँचे हैं और हम यहाँ के लोगों से बात करने चाहते हैं कि उनको क्या-क्या परेशानियों से गुजरना पड़ता है, जबकि आज़ादी के बाद से आज तक यहाँ विकास की कोई भी बात ही नहीं होती है। ना यहाँ लाइट है, ना ही रोड है, ना स्कूल है, ना हॉस्पिटल है, ना ही यहाँ कोई सुविधा के नाम पे बिल्कुल ही यूँ समझ लीजिए कि पूरा सुविधाओं का अभाव है। हम यहाँ के लोगों से बात करते हैं। दादा, क्या नाम है आपका?
सुल्तान।
कितनी उम्र है आपकी?
साठेक થઈ ગયું हाँ।
साठ साल થઈ गई है ना? तो यहाँ आपके यहाँ क्या क्या सुविधा है गांव में? आपका फलिया में
कहीं सुविधा कोई कहीं सुविधा कोई।
क्या नहीं है?
હું સુવિધા કઈ हेडपम्प कहीं रोड लाइट
तो यहाँ किसी को शिकायत करी आपने?
नहीं करी। पंचायत में।
आप बताइए, क्या नाम है आपका?
बहादुर सिंह बहादुर सिंगाड़।
बहादुर। कहाँ तक पढ़े हो आप?
हाँ बारहवीं तक।
तो ये रोड से जाते हैं आप, कितनी असुविधाओं का सामना करना पड़ता है आपको?
सर बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। हम जब यहाँ से रोड से निकलते हैं तो यहाँ से नदी और रोड तक लगभग दो किलोमीटर की ज़मीन है।
हम्म। हम्म।
वहाँ से उबड़ खाबड़ रोड है, कम से कम पहाड़ी इलाका है और वहाँ से कम से कम आधा आधा किलोमीटर हमको पहाड़ी चढ़ना पड़ता है और जो घाट आ जाता और नदी बारिश आने पे हमको बहुत ही समस्याओं का, कठिन समस्याओं का सामना कर, करना पड़ता है, जिसमें से हम कई बार तो लोग यहाँ निकलने के लिए परेशान होते हैं, कई मवेशी जाते हैं जहाँ जंगल में चरने के लिए तो वो भी नहीं आ पाते हैं यहाँ जंगल तक, घर तक शाम तक नहीं पहुँच पाते हैं। और बिजली के नाम पे हमको बिल जो, जो सरकार है जो बिजली के नाम पे हमको बिल दे जाती है और पोल पोल तो हमारे लगे नहीं है सर। और उनको बोलते हैं कि भाई बिजली का हमारा पोल नहीं, हम हमको फालतू हम एक एक दो दो किलोमीटर की जगह जो बिजली है जो खाली खाली स्थान पड़ा है वो तालाब से, और वहाँ तक के बिल आते, वहाँ तक आज तक पोल नहीं लगा, ना ना लाइट की व्यवस्था है, तो वो कैसे लोग भरेंगे बिल? तो उनके लिए हमारी ये समस्या है। और स्कूल के हाँ हाँ और वहाँ से बिल बिल तो वो वहाँ से डायरेक्ट दे देते हैं कहीं आप बिल भरो, ये करो, ये वो करो, वो करो, आप बिल नहीं भरे लाइट नहीं आएगी तो वो कैसे भरेंगे बिल?
मतलब बिजली कंपनी आप पे जाती करती है। कब से लाइट नहीं है? आप बचपन से देखी आपने लाइट?
बचपन लाइट तो है ही नहीं आया, कनेक्शन नहीं दे दे रखा उन्होंने। लाइट तो यहाँ से निकाल रखी पर कनेक्शन दे नहीं रखा उन्होंने।
अच्छा, आपने पढ़ाई करी तो अंधेरे में करी कि लाइट में करी?
जब तो सम जो चिमनी थी।
पंजाब केसरी टीवी के लिए जावेद खान की रिपोर्ट।